हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास बनीज यानी कि rabbits हैं तो यह सवाल आपके मन में भी आया ही होगा कि क्या हम अपने प्यारे बनी को नहला सकते हैं। इस बात को लेकर बहुत से डाउट हैं। कुछ लोगों का मानना है कि खरगोश को नहलाया नहीं जाना चाहिए, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि इन्हें भी और बाकी पेट की तरह नहला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इन दोनों ही साइड पर बात करेंगे कि खरगोश को नहलाना चाहिए या फिर नहीं नहलाना चाहिए, या फिर अगर हमें अपने rabbit को नहलाते हैं तो वे कौन-कौन सी कंडीशन है जिसमें हम अपने rabbit को नहला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, खरगोश बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव नेचर के होते हैं। सेंसिटिव नेचर होने के साथ साथ इनकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है और यह पानी में भीगना या फिर गीला होना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। खरगोश को नहलाना या फिर पानी में भिगोना इनके लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल, बहुत ही हानिकारक हो सकता है, क्योंकि खरगोश पानी से बहुत ज़्यादा डरते हैं और वह पानी में भिगोने पर या फिर नहलाए जाने से बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। तो जब उन्हें आप गीला करने की कोशिश करते हैं, फिर नहलाने की कोशिश करते हैं, तो पानी से बचने के लिए वो इधर-उधर कहीं भी दौड़ लगा सकते हैं या फिर वे ऊंचाई से भी छलांग लगा सकते हैं। यानी कि पानी से बचने के लिए खरगोश खुद को घायल कर सकता है, खुद को नुकसान पहुंचा सकता है, जो कि उसके खरगोश, आपके खरगोश के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। इसके साथ ही गीले होने की वजह से खरगोश को स्किन रिलेटेड यानी कि त्वचा संबंधित बीमारियां भी हो सकती हैं। खरगोश के बॉडी का सिस्टम कुछ ऐसा है कि वे नेचुरल रूप से खुद को साफ रख सकते हैं, उनको नहाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। खरगोश की बॉडी गीली होने के लिए नहीं बनी है, ये नेचुरल रूप से इनकी बॉडी ऐसी होती है कि वो गीली होने के लिए नहीं बनी है। गीले होने की वजह से खरगोश को निमोनिया या फिर सांस का इन्फेक्शन या फिर हाइपोथर्मिया या फिर कोई और भी जानलेवा बीमारी भी हो सकती है। तो खरगोश के जो फ्रेंड्स फर होते हैं वो इतनी ज़्यादा बारीक, इतनी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कि गीले होने पर भी इनको सूखने के लिए, हाँ, खरगोश खरगोश के फर को सूखने के लिए लंबा टाइम लगता है, जिसकी वजह से आपका बनी ठंड भी पकड़ सकता है, यहाँ तक कि उसको निमोनिया भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, भले ही आपका बनी कितना भी गंदा क्यों ना हो रहा हो, उसको कभी भी नहलाने की ना सोचें। प्लीज़ खुद खुद की तरफ से अपने बनी को कभी ना नहलाएं। बनी, आपका बनी अपने आप को साफ रखना बहुत ही अच्छे से जानता है, तो इस बात की टेंशन ना लें कि आपका बनी गंदा हो रहा है या फिर गंदा दिख रहा है, उसके फर गंदे हो रहे हैं तो उसे नहलाने की ज़रूरत है। तो प्लीज़ कभी भी अपने बनी को अपनी मर्जी से ना नहलाएं।
आपको, अगर आपको अपने बनी को कुछ विशेष परिस्थितियों में ही डॉक्टर की सलाह लेकर नहलाना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपको बनी को नहाने की ज़रूरत है तो प्लीज़ किसी जो जानवर के डॉक्टर होते हैं उनकी सलाह लें, उनसे पूछें कि क्या आप उसे नहला सकते हैं या फिर नहीं। बिना डॉक्टर की सलाह के कभी भी आप अपने बनी को अपनी मर्ज़ी से ना नहलाएँ। ऐसा करना आपके बनीज के लिए हानिकारक हो सकता है, यहाँ तक कि आपके बनी की जान भी जा सकती है। तो फ्रेंड्स, अपने बनी को अपनी मर्ज़ी से बिल्कुल ना नहलाएँ। जब आपको लगता हो कि आपके बनी को नहाने की ज़रूरत है तो प्लीज़ जानवरों के डॉक्टर के साथ कांटेक्ट करें, उनकी सलाह लें। बिना डॉक्टर की सलाह के कभी भी आप अपने बनी को ना नहलाएँ। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि खरगोश को नहलाने या फिर ना नहलाने को लेकर आपके डाउट दूर हो गए होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।